जै मातादी फ्रेंज, आज नवरात्री का फर्स्ट डे है एग आप सब को नवरात्री की बहुत बहुत शिपकामना है माता रानी हम सब पिक्रिफा पढ़ाय रखे तो गाइस आज नवरात्री के पहले दिन मार्शेल पुत्री के बारे में जाते के लिए इस वीडियो को एन तक देखे तो दोस्तों जैसे मैंने आपको मेरी फॉर्स्ट वीडियो में बताया था कि हम नौ दिन मा के नौ अफ्तारों को पूछते हैं अगर आपने हो मेरी वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है प्लीज जाके देख लीजिए और येस चानल को सबस्क्राइब भी कर लीजिए आज नवरात्री के पहले दिन हम प्रणाम करेंगे माशेल पुत्री को माशेल पुत्री मादुर्गा का पहला स्वरूप है माशेल पुत्री is the daughter of god of mountain हिमाल्यास तभी तो उनका नाम शेल पुत्री है शेल यानकी mountain और पुत्री यानकी daughter माशेल पुत्री ने भगवान हिमाल्या की पुत्री के रूप में जनम लिया था मा शैल पुत्री की कथा कुछ ऐसी है दोस्तों कि मा शैल पुत्री पिछले जनम में सती माता थी और उनके पिता थे राजा दक्ष जो की ब्रह्मा जी के पुत्र थे राजा दक्ष माता सती का विवा शिव जी से नहीं कराना चाते थे बड़ फिर भी मा सती ने शिव जी से विवा किया और क्यलाश पे रहने लगी एक बार राजा दक्ष ने एक बड़ा यग्य रखा पर उसमें शिव जी और मा सती को नहीं बुलाया लेकिन फिर भी मा सती वह गई पर उनका और शिव जी का वह बहुत अपमान हुआ इसी अपमान के कारण मा सती ने अपने आपको यग्य की अगनी में समा दिया कहा जाता है कि इसके बाद भगवान शिम इतने उदास हो गए थे कि उन्होंने सती माता का आधा जला शरीर उठाकर पूरे प्रमार के चक्कर लगाए और भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन से उसके 51 हिस्से कर दिये जो अलग-अलग जगे गिर गए और उन्हें आज शक्ती बीट के नाम से जाना जाता है मार्शेल पुत्री अपने एक हाज में त्रिशुल धान करती है और एक में कमल का फूर आज के दित भग माशेल पुत्री के चट्णों में शुद्धी अरपड करते हैं और वो ऐसा मानते हैं कि शुद्धी अरपड करने से उनकी जिंदगी में सुक और सम्रिद्धी आएगी तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें कर मैं आपको दवरात्री के दूसरे दिन के बारे में पताऊंगी जय माता दी